नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप इस वक्त K9 Media देख रहे हैं। जींद से आज फिर एक बड़ी खबर के साथ मैं आप लोगों के बीच में हूं और आप लोगों से अनुरोध है एक बार जुड़ जाइए और वीडियो को शेयर ज़रूर साथ के साथ कर दीजिएगा। और जो मामला है जींद जुलाना के जो विधायक हैं अमरजीत ढांडा, उनसे भी जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोगों से यही कहूँगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। कुछ दिन पहले की अगर बात करें तो जींद में कुछ दिन पहले भी गोलियां चली थी और आज फिर जींद के गांव में फिर गोलियां चली हैं। मामला जो है जींद के सिवाहा गांव का है, सिवा सिवाहा गांव का है और गांव में 27 तारीख को जो विधायक अमरजीत ढांडा है वहां पर पहुंचे थे। गांव वालों ने उनको बुलाया हुआ था, भंडारे का गांव में आयोजन हुआ था। 27 तारीख का ये पूरा मामला है। 27 तारीख के बाद की अगर बात करें तो गांव का एक पक्ष जो है उसके विरोध में था। उसका विरोध का कारण ये था क्योंकि किसानों का जो आंदोलन चला हुआ है उसके चलते हुए गांव के जो लोग हैं उन्होंने भाजपा और जेजेपी के जितने भी विधायक हैं, जितने भी नेता हैं, उनका बहिष्कार जो है वो किया हुआ था। लेकिन उसके बावजूद जो है गांव में जो अमरजीत ढांडा हैं, जुलाना से जो विधायक है, गांव में पहुंचते हैं। एक पक्ष जो है उस पर नाराज़ था, यानी कि गांव में जब वो पहुंचे तो उससे वो नाराज़ था एक पक्ष। और जो नाराज़ पक्ष है, आज की बात है, उसके बाद गांव में पंचायतें होती हैं, समझौता नहीं हो पाता है, तो नाराज़ पक्ष के ऊपर आरोप है गोलियां गांव में चली हैं और तकरीबन सात लोग जो हैं इसमें घायल बताए जा रहे हैं और सभी को अब सामान्य अस्पताल लाया गया है। पुष्पा खत्री जो डीएसपी हैं जींद से, उन्होंने मामला दर्ज कर लिया है और जांच शुरू कर दी है। लेकिन इस बीच जो ये खबरें चली, जो गोलियां चली, कहीं ना कहीं आपसी भाईचारा जो है वो खराब हुआ। नेताओं के चक्कर में आपसी भाईचारा जो है वो खराब हुआ। जब अ, सोचने वाली बात ये भी है, जब विधायक को गांव में बुलाया गया तो सबसे पहले गांव वालों ने हो सक पंचायत करनी चाहिए थी पूरे गांव में कि कितने लोग उससे नाराज़ हैं। जब किसानों का आंदोलन चला हुआ है उसके चलते हुए उन गांव में भी बुलाया जाता है विधायक को, और जबकि पता होते हुए भी कुछ लोग जो हैं इसके विरोध में, फिर भी उनको बुलाया गया। और उसके बाद की अगर बात करें तो आज जींद के सिवाहा गो गाँव में गोलियां चलती हैं और तकरीबन सात लोग जो हैं वो इसमें घायल बताए जा रहे हैं। तो दोस्तों, जींद की ये सबसे बड़ी खबर थी अब तक की, और इसी खबर पर जो भी आगे खबरें मिलेंगी मैं आपको साथ के साथ अपडेट देता रहूँगा। कुछ लोग जो है मेरे साथ अभी अभी नए जुड़े हैं, तो पूरा मामला जो है एक बार दोबारा फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जींद का गांव सिवाहा, जहां पर आज गोलियां चलती हैं, सात लोग उसमें घायल हैं। उसके पीछे की हिस्ट्री मैं अब आपको बता देता हूं कि गोलियां क्यों चली। 27 तारीख को, बीती 27 तारीख को जुलाना से जो विधायक हैं, गांव में, सिवाहा गांव में एक भंडारे का आयोजन किया गया था, जिसमें अमरजीत ढांडा जी वहां पर पहुंचे थे।
और किसान आंदोलन के चलते हुए गांव वासियों ने जो है जेजेपी और बीजेपी के नेताओं का बहिष्कार किया हुआ था। लेकिन जब वो पहुंच गए उसके बाद <clears throat> एक पक्ष जो है गांव का वो नाराज़ था कि गांव में नहीं आने चाहिए थे विधायक, और उसके बाद उनकी आपस में मीटिंगें चली या फिर उस कह सकते कि पंचायत गांव में हुई, लेकिन समझौता नहीं हुआ। आज आज की तारीख में गांव में जो नाराज़ पक्ष है उस पर आरोप है गोलियां चलाने का, सात लोग घायल हैं, सभी को सामान्य अस्पताल जींद लाया गया है। और जींद की जो डीएसपी हैं पुष्पा खत्री जी, वो इस मामले की अब जांच कर रही हैं और जैसे भी कोई नई अपडेट अगर इस मामले में हमको मिलती है तो वो हम आप लोगों तक पहुंचाते रहेंगे। K9 Media के साथ जुड़े रहिए। मैं हूं राजीव जींद से। और दोस्तों एक अनुरोध आपसे ये है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।